हेलो दोस्तों, ये हमारे क्रेडिट कार्ड एक्सप्लेनेशन सीरीज का थर्ड वीडियो है। पिछले दो वीडियो में हमने बात की थी कि क्रेडिट कार्ड अप्लाई करने के लिए आपको क्या क्या रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट चाहिए होते हैं। दूसरे वीडियो में हमने बात की थी कि किन किन कारणों से आपका क्रेडिट कार्ड एप्लीकेशन रिजेक्ट हो सकता है। इस वीडियो में अपन बात करेंगे कि एक क्रेडिट कार्ड अगर आपके पास में है तो उसके क्या क्या फायदे आपके होते हैं और किस तरीके से आप उसे गुड वे में यूज करके उससे ज्यादा से ज्यादा बेनिफिट उठा सकते हैं। और इस वीडियो को देखने के बाद में अगर आप अपने लिए क्रेडिट कार्ड अप्लाई करना चाहते हैं तो मैंने कुछ बैंक्स के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए, वहां से आप अपने लिए ईजिली ऑनलाइन क्रेडिट कार्ड को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर पूरा प्रोसेस ऑनलाइन रहता है, आपको डॉक्यूमेंट ऑनलाइन सबमिट करना है, वीडियो केवाईसी आपकी ऑनलाइन होगी और पूरा प्रोसेस आप कंप्लीट कर देते हैं तो बहुत ही ईजिली आपका क्रेडिट कार्ड आपके घर पर डिलीवर हो जाता है। तो अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिए हुए हैं उनसे आप अप्लाई कर सकते हैं। बात करते हैं क्रेडिट कार्ड के बेनिफिट्स के बारे में, तो एक जो सबसे मेन फायदा होता है ये होता है कि आपको क्रेडिट लिमिट मिल जाती है। ये आप में से सभी लोगों को पता होता है कि क्रेडिट कार्ड किस तरीके से काम करता है। आपको यहाँ पर पचास हजार या एक लाख रुपए की आपके जो है लेन देन उसके हिसाब से लिमिट मिल जाती है और इस लिमिट का यूज करके आप अपने लिए ऑनलाइन शॉपिंग या फिर पेमेंट वगैरह कर सकते हैं। और इसके बाद में आपको 30 से 45 दिन का टाइम मिलता है पेमेंट करने के लिए। जब आपकी सैलरी आ जाती है तब आप यहाँ पर क्रेडिट कार्ड के बिल का पेमेंट कर देते हैं। ये तो सबको ही पता है, लेकिन इसके अलावा भी और काफी सारे बेनिफिट्स होता है, एक एक करके उनके बारे में बात करते हैं। अगर आप मेरी तरह ऑनलाइन शॉपिंग बहुत ज़्यादा करते हैं, ज़्यादातर गैजेट अपने ऑनलाइन परचेस करते हैं या फिर अपने घर की छोटी मोटी चीज़ें भी ऑनलाइन परचेस करना प्रेफर करते हैं, तो फिर आपके पास में क्रेडिट कार्ड जरूर होना चाहिए। इसका फायदा ये मिलता है कि यहाँ पर अमेजॉन और फ्लिपकार्ट जैसे प्लेटफॉर्म पर लगातार सेल्स आती रहती हैं और उन सेल्स के अंदर आपको काफी अच्छा खासा डिस्काउंट देखने को मिलता है। यहाँ पर आपको अप टू टेन परसेंट और चार पांच छह हजार रुपए का और कहीं कहीं जो फ्लैगशिप फोन्स होते हैं उन पर तो पंद्रह पंद्रह बीस बीस हजार रुपए तक का भी डिस्काउंट देखने को मिलता है। ये डिस्काउंट लेने के लिए आपके पास में क्रेडिट कार्ड होना बहुत ही जरूरी है। क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करने पर ही आपको ये डिस्काउंट मिलते हैं। इसके अलावा ऑनलाइन या ऑफलाइन कहीं से भी आप कोई भी होम अप्लायंसेस या कोई भी गैजेट परचेस करते हैं, जैसे कि लैपटॉप, स्मार्टफोन या फिर TV, refrigerator, cooler, washing machine या एसी वगैरह, तो इनके ऊपर इजीली आपको ईएमआई के ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं अगर आपके पास में क्रेडिट कार्ड है तो। और अमेजॉन फ्लिपकार्ट से आप परचेस करते हैं तो यहाँ पर सेल्स के दौरान आपको नो कॉस्ट ईएमआई के ऑप्शन भी देखने को मिलते हैं, यानी कि कोई भी इंटरेस्ट रेट नहीं लगता है, जो उस प्रोडक्ट की रियल वैल्यू है उसी को आप ईएमआई में पे कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपके पास में क्रेडिट कार्ड है और आप उससे परचेसिंग करते हैं तो हर बार परचेसिंग पर आपको कुछ रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलते हैं। नॉर्मली एक रिवॉर्ड पॉइंट की वैल्यू होती है अलग अलग बैंक के आधार पर अलग अलग होती है, 20 से 25 पैसे के आसपास में होती है और कुछ बैंक इसे कैश में आपके क्रेडिट कार्ड में क्रेडिट कर देते हैं या फिर यहाँ पर आप डिस्काउंट वाउचर या गिफ्ट कार्ड के रूप में भी इन्हें यूज कर सकते हैं, यानी कि ये डिस्काउंट के ऊपर और एक्स्ट्रा डिस्काउंट हो जाता है। अगले बेनिफिट की हम बात करें दोस्तों तो यहाँ पर अगर आपको कभी कैश की नीड हो जाती है और आपके अकाउंट में पैसा नहीं है और आपको कैश चाहिए तो क्रेडिट कार्ड से आप कैश भी विड्रॉल कर सकते हैं। अब यहाँ पर क्रेडिट कार्ड से कैश विड्रॉल करने पर आपको कुछ चार्जेस लगते हैं, ये अलग अलग बैंक के हिसाब से अलग अलग हो सकते हैं। तो ये बैंक से आपको पता चल जाएगा कि आपके क्रेडिट कार्ड से कैश विड्रॉल करने पर आपको कितना यहाँ पर इंटरेस्ट लगने वाला है। लेकिन इमरजेंसी में क्रेडिट कार्ड से आप कैश भी विड्रॉल कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर आप डेली ट्रेवलर हैं, अपनी गाड़ी में लगातार फ्यूल डलवाते रहते हैं या फिर एक कमर्शियल व्हीकल चलाते हैं उसके अंदर भी आप फ्यूल डलवाते रहते हैं, तो आप यहाँ पर फ्यूल क्रेडिट कार्ड यूज कर सकते हैं। ये कई बैंकों के अलग अलग स्पेशल फ्यूल क्रेडिट कार्ड आते हैं। अगर वो क्रेडिट कार्ड आपके पास और उस क्रेडिट कार्ड से फ्यूल डलवाते हैं तो आपको यहाँ पर फ्यूल सरचार्ज की छूट मिल जाती है, वो आपको नहीं देना पड़ता।
और ये एक तरह से आपके लिए डिस्काउंट ही होता है। इसके अलावा दोस्तों, अगर आप इंटरनेशनल या डोमेस्टिक एयरलाइंस का यूज करते हैं या एयर ट्रेवल ज्यादा करते हैं तो आपके पास में क्रेडिट कार्ड होता है तो साल में एक या दो बार उस क्रेडिट कार्ड की तरफ से आपको फ्री वीआईपी लाउंज एक्सेस भी देखने को मिलता है। इसके अलावा अगर आपके पास में क्रेडिट कार्ड है और आप क्रेडिट कार्ड को अच्छे से यूज करते हैं, मतलब कि टाइम पर पेमेंट करते हैं और अच्छी खासी लिमिट आपके पास में है और बैंक की नजर में आप अच्छे कस्टमर है, आपकी क्रेडिट हिस्ट्री में कहीं भी कोई भी दाग नहीं है, आपने सारा काम टाइम पर किया है, अपनी उस अच्छी क्रेडिट हिस्ट्री के आधार पर अपने अन्य फैमिली मेंबर को भी क्रेडिट कार्ड इशू करवा सकते हैं। बैंक आप पर विश्वास करके और उनको भी क्रेडिट कार्ड इशू कर देता है। और इसके अलावा अगर आप एक क्रेडिट कार्ड इशू करवाते हैं और उसको अच्छे से यूज करते हैं, टाइम पर पेमेंट करते हैं, तो इससे जो आपका CIBIL Score है वो भी अच्छी तरीके से डेवलप होता है, आपका CIBIL Score उससे अच्छा रहता है। और आपका CIBIL Score अच्छा होने से फ्यूचर में जब आप बड़े लोन के लिए अप्लाई करते हैं, जैसे कि कार लोन, होम लोन या पर्सनल लोन के लिए, तो ईजिली आपको वो लोन मिल जाता है। तो अपना सिविल बिल्ड करने के लिए आप क्रेडिट कार्ड को एक पॉजिटिव वे में भी यूज कर सकते हैं। और क्रेडिट कार्ड को गुड वे में यूज करने के लिए आपको एक चीज का ध्यान रखना है कि आपको उतने ही पैसे की शॉपिंग करनी है जितना आप बिल पेमेंट कर सकें। अगर आपके पास में एक लाख की लिमिट है और आपकी सैलरी चालीस या पचास हजार रुपए है और आप एक लाख की शॉपिंग करके बैठ जाएंगे तो फिर आपको पता है कि आप जब सैलरी आने वाली है उस पर आप पेमेंट नहीं कर पाएंगे, और पेमेंट नहीं कर पाएंगे तो फिर इस वजह से जो आपका CIBIL Score खराब हो सकता है, आपका क्रेडिट कार्ड ब्लॉक भी हो सकता है और काफी सारी चीजें आपके साथ में हो सकती है, आपकी क्रेडिट हिस्ट्री खराब हो सकती है। तो गुड वे में यूज करने के लिए आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आप उतनी ही शॉपिंग अपने क्रेडिट कार्ड से करें जितना पेमेंट आप अगले महीने के आने वाली दो तारीख को जब क्रेडिट कार्ड का बिल जनरेट होता है तो उतनी पेमेंट आप उस टाइम पर कर सकें। तो इन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए अगर अच्छे से आप अपने लिए क्रेडिट कार्ड को मैनेज करते हैं तो इसके काफी सारे फायदे आपको देखने को मिलते हैं। लेकिन यहाँ पर टाइम पर आप बिल पेमेंट नहीं कर पाते हैं तो आपको काफी सारे नुकसान भी ये क्रेडिट कार्ड दे सकता है। उसके बारे में अपन अगले वीडियो में बात करेंगे, जिसका लिंक आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने प्ले लिस्ट का लिंक दिया हुआ है, वहां से क्लिक करके आप सारे ही क्रेडिट कार्ड के वीडियोस देख सकते हैं। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।